बस थोड़ी ही देर में हरियाणा की नई सरकार का शपथ ग्रहण, दूसरी बार सीएम की शपथ लेने के लिए पहुंचने वाले हैं नायब सिंह सैनी। तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। आपको बताते चले, मंत्रियों की लंबी चौड़ी फहरिस्त है। सभी इस बात को लेकर चिंतित थे कि क्या उनका नंबर आएगा नहीं आएगा, Anil Vij की भूमिका क्या होगी। Anil Vij समेत 14 मंत्री ले सकते हैं शपथ। ये बड़ी जानकारी, बड़ी खबर ABP news को मिली है। सैनी के शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होने के लिए पहुंचेंगे। अमित शाह समेत NDA के बड़े बड़े नेताओं की भी मौजूदगी रहेगी। बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री भी इसमें शामिल होंगे। आपको बताते चले, लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की 240 सीटें आने के बाद एक अलग तरह की पॉलिटिक्स इस देश के भीतर शुरू हो गई थी, जिसके बाद हरियाणा में जो दम झोंका भारतीय जनता पार्टी ने और शानदार कामयाबी हासिल की। पहली बार हरियाणा के इतिहास में ऐसा हुआ है जब कोई पार्टी तीसरी बार प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आ रही है। 2014 और 2019 के विधानसभा के मुकाबले बीजेपी ने इस बार और ज्यादा सीटें हासिल की, जिसके बाद ये जो जीत है ये प्रचंड मानी जा रही है। और आज ये जो शक्ति प्रदर्शन NDA के अपने तमाम घटक दलों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंच से करने जा रहे हैं, इसका असर क्या झारखंड और उसके साथ ही साथ महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। हमारे साथ स्टूडियो में रोहित सावल इस वक्त मेरे सहयोगी जुड़ चुके हैं। हरियाणा की पॉलिटिक्स पर बेहद बारीक नजर आप रखते हैं। हमारे साथ आदेश रावल मौजूद हैं, आप सीनियर जर्नलिस्ट है लोकमत के। अनिल आर्या जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इनके साथ चर्चा की शुरुआत करें उसके पहले शिरीन का सीधे रुख कर लेते हैं। शिरीन, क्या क्या खास रहने वाला है आज इस शपथ ग्रहण समारोह में? शिरीन।
बिल्कुल चित्रा, तो थोड़ी देर में शपथ ग्रहण समारोह शुरू हो जाएगा, लेकिन अपने दर्शकों के लिए हमने भी खास तैयारी की है। उससे पहले ही हम ये जानकारी देने जा रहे हैं कि क्या क्या बड़ी बातें शपथ ग्रहण समारोह की है। तो जल्दी से आपको बता देते हैं। देखिए, लगातार तीसरी बार बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। बीजेपी ने हैट्रिक लगाई है इस बार के चुनावों में और तीसरी बार अब से थोड़ी देर बाद नई सरकार शपथ लेने जा रही है। दूसरी बार सीएम बनेंगे नायब सिंह सैनी, एक बार फिर से वो मुख्यमंत्री का चेहरा होंगे और सैनी के साथ 14 मंत्री शपथ ले सकते हैं। जैसा ABP news को यह जानकारी मिली है कि 14 मंत्री भी आज शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण में NDA का शक्ति प्रदर्शन भी होगा, यानी NDA की ताकत भी आज हमें उस मंच से देखने को मिलेगी। 19 राज्यों के मुख्यमंत्री और डेप्यूटी सीएम की मौजूदगी भी आज इस शपथ ग्रहण समारोह में होगी। तो ये NDA की ताकत भी दिखाने की एक कोशिश के तौर पर देखा जा सकता है। तो हरियाणा में शपथ ग्रहण अब से थोड़ी ही देर बाद और उससे जुड़ी हुई ये बड़ी बातें। चित्रा,
19 राज्यों के सीएम डिप्टी सीएम की मौजूदगी किस वजह से होने जा रही है, ये बड़ा दिलचस्प है। जरा देखिए, महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी ने पूरा फोकस करके रखा हुआ है, झारखंड में अपनी पूरी ताकत लगाकर रखी हुई है और वहां पर एक बड़ा संदेश आज हरियाणा की जमीन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देना चाहते हैं। वैसे भी कुरुक्षेत्र की यह धरती है और वहां पर गीता का संदेश श्री कृष्ण ने दिया था अर्जुन को। फिलहाल वो तस्वीरें आपको दिखाएं, उसके पहले शपथ ग्रहण से पहले सीएम नायब सिंह सैनी पूजा अर्चना करते हुए नजर आए। ये तस्वीरें आपके सामने हैं। सबसे पहले मुख्य सीएम सैनी ने पंचकुला में वाल्मीकि जयंती के मौके पर वाल्मीकि मंदिर में पूजा अर्चना की है और प्रदेशवासियों को वाल्मीकि जयंती की शुभकामनाएं दी है। इस दौरान मुख्यमंत्री सैनी ने कहा कि शपथ ग्रहण के बाद NDA की एक अहम बैठक होगी। साथ ही सैनी ने दावा किया है कि हरियाणा सरकार और मजबूती से काम करेगी। दो अलग अलग तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। महर्षि वाल्मीकि मंदिर में पूजा की, मनसा देवी मंदिर में जाकर माता रानी का आशीर्वाद लिया। नवरात्र में भी हमने देखा किस तरह से पूजा अर्चना में लगातार वो लगे रहे थे ताकि माता का आशीर्वाद मिले। और बेहद दिलचस्प रहा क्योंकि हरियाणा चुनाव के ठीक 6 महीने पहले मुख्यमंत्री के तौर पर नायब सिंह सैनी को जिम्मेदारी दी गई, अलग सीट पर उनको चुनावी मैदान में उतारा गया, ओबीसी वोटर को अपने पक्ष में करने की कोशिश की गई और बीजेपी ने जितने भी दांव आजमाए वो कांग्रेस पार्टी के किसान, नौजवान, संविधान, वो तमाम मुद्दे जिसको लेकर कांग्रेस मैदान में उतरी थी उस पर वो भारी पड़े। और इसी वजह से आज का दिन बीजेपी के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद अहम रहने जा रहा है।